भारत को मंदिरों की भूमि कहा जाता है। लाखों श्रद्धालु इन मंदिरों में आते हैं। हिंदू धर्म की माने तो मंदिर एक ऐसा पवित्र स्थान है जहां जाने पर भक्तों को शांति मिलती है, एक सुकून की प्राप्ति होती है। आज हम आपको भारत के उन मंदिरों के बारे में बताएंगे जो भारत ही नहीं बल्कि विश्व के सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर टेन, पद्मनाभ स्वामी मंदिर तिरुवनंतपुरम में स्थित है, जो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में है, जिसका शब्द मलयालम भाषा में भगवान अनंत का शहर कहा जाता है। एक सौ आठ दिव्य देशमों में से एक है यह मंदिर। वैष्णव धर्म के अनुसार वैष्णव भक्ति के लिए प्रमुख स्थलों में से एक पद्मनाभ स्वामी मंदिर है, जो भगवान विष्णु के अवतारों में से एक भगवान पद्मनाभ को समर्पित है। ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर में सात गुप्त कक्ष हैं और उन सात कक्षों में से छह कक्ष भारत सरकार की पहुंच में हैं, लेकिन एक कक्ष अभी भी बंद है। हालांकि कई संगठनों और पुजारियों ने इसे खोलने की कोशिश की, लेकिन वे असफल रहे। इस मंदिर में पूजे जाने वाले देवता भगवान विष्णु जो पांच फन वाले नागों के ऊपर लेटे हुई है, और मंदिर के मुख्य गर्भगृह में भगवान विष्णु की विश्राम मुद्रा में एक विशाल मूर्ति स्थापित है। नंबर नाइन, अमरनाथ गुफा भारत के जम्मू और कश्मीर में स्थित एक हिंदू तीर्थ स्थान है। तीन हजार आठ सौ अट्ठासी मीटर की ऊंचाई पर यह भारत के सबसे ऊंचे मंदिरों में से एक है। अमरनाथ मंदिर अठारह महाशक्ति पीठों में से एक है, अत्यधिक पूजनीय मंदिर जिन्हें हिंदुओं द्वारा पवित्र माना जाता है। किंवदंती के अनुसार माना जाता है कि कश्मीर की घाटी में बाढ़ आ गई थी और कश्यप ऋषि ने कई नदियों और नालों का उपयोग करके इसे सूखा दिया था। जब घाटी पहली बार सूख गई तो महर्षि भृगु ने गुफा में लिंगम की खोज की। गर्मियों में थोड़े समय को छोड़कर जब ये तीर्थयात्रियों के लिए खुला रहता है। गुफा वर्ष के अधिकांश समय हमेशा बर्फ से ढकी रहती है। बर्फीले क्षेत्र और बर्फ के लिंग के कारण ही लोग इसे बाबा बर्फानी भी कहते हैं। शक्तिशाली भगवान शिव की एक झलक पाने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए भक्त कठिन इलाकों का सामना करते हैं। नंबर एट, सोमनाथ मंदिर सबसे प्रसिद्ध तीर्थ स्थलों में से एक है। ऋग्वेद, शिवपुराण और श्रीमद् भागवत सहित सभी प्राचीन साहित्य में इस मंदिर का उल्लेख है। यह मंदिर गुजरात के पश्चिमी तट पर स्थित है। श्री सोमनाथ ज्योतिर्लिंग मंदिर भगवान शिव के अनुयायियों द्वारा अत्यधिक पूजनीय है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि यह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। भारत में पवित्र स्थलों को भगवान शिव के प्रकट होने का स्थान माना जाता है। इस मंदिर में हर साल लगभग पैंतालीस लाख पर्यटक आते हैं। यह मंदिर भारत भर के लोगों द्वारा बहुत माना जाता है, जो इसे भारत के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक बनाता है। यह मंदिर ऐसी जगह पर स्थित है जहां अंटार्कटिका तक सोमनाथ समुद्र के बीच एक सीधी रेखा में कोई भूमि नहीं है। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
नंबर सेवन। पवित्र नदी गंगा के पश्चिमी तट पर स्थित काशी विश्वनाथ मंदिर को भगवान शिव को समर्पित सबसे लोकप्रिय हिंदू मंदिर है। वाराणसी के मध्य में स्थित यह मंदिर लाखों हिंदुओं के लिए आस्था का केंद्र है। काशी विश्वनाथ मंदिर के मुख्य देवता भगवान शिव हैं, जिन्हें विश्वनाथ या विश्वेश्वर के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है ब्रह्मांड का शासक। मंदिर में मौजूद ज्योतिर्लिंग को देश के सभी ज्योतिर्लिंगों में से बारहवां माना जाता है। पुराने समय में शिवरात्रि जैसे विशेष त्योहारों पर काशी के राजा काशी नरेश मंदिर में पूजा के लिए जाते थे, जिसके दौरान किसी और को मंदिर परिसर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी। मंदिर में कालभैरव, विष्णु, विरूपाक्ष, गौरी, विनायक और अविमुक्तेश्वर जैसे कई अन्य छोटे मंदिर भी हैं। ये काफी पुराना और एक भव्य मंदिर है जो पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। यही कारण है कि देश के हर कोने से भगवान शिव के भक्त यहाँ दर्शन पूजन करने के लिए आते हैं। नंबर सिक्स। तमिलनाडु में कावेरी और कालीदाम नदी के बीच टापू पर बना श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर दुनिया का सबसे बड़ा पूजनीय मंदिर है और इसमें विष्णु, राम, कृष्ण व लक्ष्मी सभी देवता मौजूद हैं। भगवान श्री रंगनाथ स्वामी भगवान श्री हरि विष्णु शेषशैया पर लेटे हुए हैं। मंदिर करीब 108 दिव्य देशमों में से एक है। मंदिर के भीतर का वातावरण शांति और भक्ति का है, जो आगंतुकों को सदियों से प्रचलित अनुष्ठानों और परंपराओं में डूबने का अवसर प्रदान करता है। आसपास के मंदिर परिसर में छोटे छोटे मंदिर हैं, जिनमें से प्रत्येक मंदिर की धार्मिक छवि के लिए महत्वपूर्ण है, जो त्योहारों और दैनिक पूजा की मेजबानी करते हैं, जो सदियों पुराने रीति रिवाजों का पालन करते हैं। माना जाता है कि हर साल लाखों की तादाद में भगवान विष्णु की पूजा करने आते हैं। नंबर फाइव। तमिलनाडु के मदुरई शहर में वैगई नदी के दक्षिणी तट पर स्थित मीनाक्षी मंदिर भारत का एक सबसे प्रसिद्ध मंदिर है, जिसका निर्माण वर्ष 1623 और 1655 के बीच किया गया था और इसकी अद्भुत वास्तुकला विश्व स्तर पर प्रसिद्ध है। मीनाक्षी मंदिर मुख्य रूप से देवी पार्वती को समर्पित है, जिन्हें मीनाक्षी और उनके पति को सुंदरेश्वर शिव के रूप में जाना जाता है। यह मंदिर देश के बाकी मंदिरों से काफी अलग है क्योंकि इस मंदिर में शिव और देवी पार्वती दोनों की एक साथ पूजा की जाती है। पौराणिक कथाओं की माने तो सुंदरेश्वर के रूप में जन्मे भगवान शिव ने पार्वती से शादी करने के लिए मदुरई का दौरा किया था। ये स्थान देवी पार्वती के जन्म स्थान होने की वजह से शुरू से ही पवित्र रहा है, इसलिए पार्वती का स्मरण करने और उनकी पूजा करने के लिए इस मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किया गया था। मीनाक्षी मंदिर दिखने में बेहद खूबसूरत है, जिसमें चौदह प्रवेश द्वार शामिल हैं। इस मंदिर की पवित्रता और आकर्षणों की वजह से रोजाना हजारों भक्त इस मंदिर की यात्रा करते हैं। नंबर फोर। Tirupati Bala jii मंदिर आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुपति में तिरुमाला की पहाड़ी पर स्थित एक प्रसिद्ध मंदिर है, जो अपनी चमत्कारिक शक्तियों की वजह से आस्था का केंद्र बना हुआ है। Tirupati Bala jii मंदिर को वेंकटेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, जिनके दर्शन के लिए हर साल लाखों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं और अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए बालों को अर्पित करते हैं। हिंदू मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु प्राचीन युग में आने वाली मुश्किलों के चलते मनुष्य के जीवन को बचाने धरती पर प्रकट हुए थे।
इसीलिए हिंदू धर्म के लोगों के बीच Tirupati Bala ji मंदिर की काफी मान्यता है। इस मंदिर की महिमा अपार है। कहा जाता है जीवन में एक बार तिरुपति के दर्शन करने से जीवन सफल हो जाता है। समुद्र तल से आठ सौ तिरपन फीट ऊंचाई पर बने इस मंदिर की पहाड़ी पर सात चोटियां होने से इसे सात पहाड़ियों का मंदिर भी कहा जाता है। दान और धर्म के संदर्भ में ये देश का सबसे अमीर मंदिर है। हर साल करोड़ों रुपए का दान इस मंदिर में किया जाता है। आपको जानकर हैरानी हो सकती है, यहाँ चढ़ाए गए बालों से हर साल मंदिर को कई करोड़ों रुपए की प्राप्ति होती है। नंबर थ्री, वैष्णो देवी का पवित्र गुफा, जिन्हें हम वैष्णो मंदिर भी कहते हैं। वैष्णो देवी, जिसे माता रानी के नाम से भी जाना जाता है, हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी दुर्गा की एक अभिव्यक्ति है। अत्यधिक विश्वास करने वाले लाखों श्रद्धालु हर साल माता का आशीर्वाद लेने इस मंदिर में जाते हैं। वैष्णो देवी एक धार्मिक ट्रैकिंग डेस्टिनेशन है, जहां तीर्थयात्री लगभग तेरह किलोमीटर तक पैदल चलकर छोटी गुफाओं तक पहुंचते हैं, जो एक सौ आठ शक्तिपीठों में से एक है। एक बड़ी प्रसिद्ध मान्यता है कि जब वैष्णो देवी माता के नाम की आवाज़ सुनते हैं तो श्रद्धालु उनके दर्शन करने के लिए कठिन से कठिन यात्रा को भी को पूरा करने में सक्षम होते हैं। कुल मिलाकर यदि आप हिंदू धर्म और प्रकृति दोनों की ओर झुकाव रखते हैं और यात्रा करने के लिए भारत के दस प्रमुख मंदिर में से किसी एक एक मंदिर को सर्च कर रहे हैं, तो आप माता रानी का आशीर्वाद लेने के लिए वैष्णो देवी मंदिर जम्मू कश्मीर आ सकते हैं। नंबर टू, श्री Jagannath मंदिर ओडिशा राज्य के पुरी में भारत के पूर्वी तट पर स्थित भगवान Jagannath श्री कृष्ण को समर्पित एक महत्वपूर्ण हिंदू मंदिर है। इसके अलावा यह एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल और तीर्थ स्थल है, जहां हर साल लाखों की संख्या में पर्यटक मंदिर को देखने के लिए आते हैं। Jagannath शब्द का अर्थ होता है संसार या जगत के स्वामी। इसी कारण इस नगर को जगन्नाथपुरी या पुरी कहा जाता है। यह मंदिर वैष्णव संप्रदाय का मंदिर है जो भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है। इस मंदिर को हिंदुओं के चार धामों में से एक माना जाता है कि मंदिर के ऊपर लगा झंडा हमेशा हवा के उल्टी दिशा में लहराता है। ऐसा प्राचीन काल से ही हो रहा है, लेकिन अभी तक इसके पीछे के वैज्ञानिक कारणों के बारे में पता नहीं चल पाया है। नंबर वन, भारत के उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में गढ़वाल हिमालय पर्वतमाला पर स्थित kedarnath मंदिर भारत के सबसे प्रतिष्ठित और पवित्र हिंदू मंदिरों में से एक है। तीन हजार पाँच सौ तिरासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में सबसे ऊंचा है और यह भगवान शिव को समर्पित है। ये गंगोत्री, यमुनोत्री और kedarnath के अलावा छोटे चार धाम में भी शामिल है। वर्तमान में kedarnath मंदिर का निर्माण आदि शंकराचार्य द्वारा किया गया है। यह मंदिर सिर्फ अप्रैल से नवंबर महीने के बीच ही दर्शन के लिए खुलता है और साल भर लोग kedarnath मंदिर में आने के लिए इंतजार करते हैं। यहाँ की प्रतिकूल वायु के कारण सर्दी के दिनों में केदार घाटी बर्फ से पूरी तरह ढंक जाती है। खास बात यह है कि इसके बाद इसके खुलने और बंद होने का मुहूर्त भी निकाला जाता है, लेकिन फिर भी ये सामान्य तौर पर नवंबर महीने की पंद्रह तारीख से पहले बंद हो जाता है और छह महीने बाद अप्रैल में फिर से खुलता है।